रातभर पानी में भिगोकर खाएं ये पांच चीजें, आपको जीवन में कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। ताकत का खजाना है ये। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चमत्कारी पांच चीजों के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे। यदि आप इन पांच चीजों का सेवन हर रोज करेंगे तब आपको जीवन में कभी बुढ़ापा नहीं आएगा और आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। आप हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे, क्योंकि ये nuskha आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा देता है। और दोस्तों यदि आपके शरीर में रोगों से लड़ने की शक्ति बहुत अधिक हाई होती है तब आपके शरीर में कभी कोई भी बीमारी नहीं लगती। दोस्तों ये nuskha आपको कभी बुढ़ापा नहीं आने देगा, क्योंकि ये nuskha आपको अंदर से मजबूत बनाएगा। आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आएंगी, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। और दोस्तों हमें बुढ़ापा कब आता है? जब हम अंदर से फील करते हैं कि हमारे शरीर के अंदर कमजोरी आ गई है, तब ही हम बोलते हैं कि अब तो हम बूढ़े हो गए। लेकिन ये nuskha आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी का इलाज करेगा, क्योंकि ये nuskha ताकत का खजाना है। दोस्तों आपको कभी हाथ दर्द, पैर दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और गठिया के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये पांचों चीजें कैल्शियम का खजाना है और आपके शरीर में कभी सौ सालों तक भी कैल्शियम की कमी नहीं होगी। आप अगले सौ सालों तक बिल्कुल निरोगी जीवन जिएंगे, हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। इतना जबरदस्त है ये nuskha दोस्तों। दोस्तों आपके शरीर में सौ सालों तक कैल्शियम की कमी नहीं होगी और आपको शरीर के किसी भी तरह के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों इस nuskhe को लेने से आपके शरीर की खून की कमी का भी इलाज हो जाएगा, आपके शरीर का खून पूरा हो जाएगा और ये nuskha आपके शरीर के खून की गंदगी को साफ करने का भी काम करता है। यदि आपके शरीर में खून की गंदगी नहीं होगी तब आप बहुत तरह के रोगों से बच जाएंगे। दोस्तों ये nuskha आपके बढ़े हुए बैड cholesterol को सही करने का काम करेगा और यदि आपके शरीर में बैड cholesterol नहीं बढ़ा होगा तब आपको कभी हार्ट ब्लॉकेज नहीं होगी और ना ही आपको हार्ट अटैक आने का डर होगा। और दोस्तों वैसे भी जो हमारे खून की गंदगी होती है दोस्तों वही जो cholesterol के बढ़ने का, बैड cholesterol का मुख्य कारण वही होती है और वही आगे चलकर हमारे हार्ट में ब्लॉकेज बनाती है। और यदि हमारा खून ही साफ हो जाएगा तब हमें ये समस्या कभी होगी ही नहीं। दोस्तों ये nuskha आपको डायबिटीज की बीमारी से बचाएगा, आपकी डायबिटीज की समस्या को कंट्रोल करने का काम करेगा, आपको कभी शुगर की बीमारी नहीं होगी। और जो शुगर के मरीजों को शरीर में कमजोरी आ जाती है ये उसका भी इलाज करेगा, उनको किसी भी तरह की कोई भी कमजोरी नहीं आएगा। दोस्तों यदि आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है तो ये nuskha आपकी आंखों से चश्मे को हटाने का काम भी करेगा, क्योंकि इस nuskhe में वो सभी जरूरी चीजें हैं जो आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर है। इसके अलावा आपके मोटापे को कम करेगा, आपके पेट की चर्बी को तेजी से पिघलाएगा, आपके शरीर को ताकतवर बनाएगा, आपकी आंखों से चश्मा हटाएगा, आपके शरीर में ब्लड प्रेशर की बीमारी का इलाज करेगा, आपको पेट के रोगों से बचाएगा, आपको पेट के रोग जैसे कब्ज, पेट में गैस और इस एसिडिटी की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपका पाचन तंत्र मजबूत हो जाएगा। तो देखा दोस्तों कितने चमत्कारी फायदे हैं इन पांच चीजों के। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये पांच चीजें हैं क्या, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इन पांचों चीजों को आपने खाना कैसे है, हर रोज इनका सेवन करना है कि आपने कैसे सेवन करना है। दोस्तों पहली जो इसमें मुख्य चीज है वो है दोस्तों खसखस। और दोस्तों शरीर के लिए खसखस बहुत अधिक चमत्कारी है। इसका इस्तेमाल कब्ज जैसी समस्या से लेकर कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। छोटे छोटे बीजों वाला यह खाद्य पदार्थ calorie, protein, fat, fibre, calcium, iron, potassium व फोलेट जैसे तत्वों से भरा हुआ है। दोस्तों ये खसखस आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज करेगी। जो दूसरी इसमें सामग्री है वो है दोस्तों छुहारे। दोस्तों छुहारे के फायदे भी आप बहुत अधिक जानते हो। ये नेचुरल स्वीटनर का काम करते हैं और आपके शरीर की बॉडी को फौलादी बनाने का काम करते हैं। कैल्शियम का खजाना है, आपको बहुत तरह की बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। और जो अगली इसमें सामग्री है वो है दोस्तों बादाम। और दोस्तों बादाम खाने के फायदे भी आप जानते ही होंगे। वैसे भी कहा जाता है कि यदि आप हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं तब आपको बादाम का सेवन करना ही करना चाहिए, क्योंकि बादाम का सेवन करके आप बिल्कुल स्वस्थ बने रह सकते हैं, हर तरह की बीमारी से बचे रह सकते हैं, क्योंकि बादाम में वो सभी जरूरी विटामिन और मिनरल होते हैं जिनकी हमारे शरीर को जरूरत होती है स्वस्थ रहने के लिए। और वैसे भी यदि आप हर रोज बादाम का सेवन करते हैं तब आपका शरीर बिल्कुल स्वस्थ बना रहता है। और जो चौथी इसमें चीज है वो है दोस्तों काले चने। दोस्तों काले चने के फायदे भी आप जानते ही होंगे। यदि कोई व्यक्ति काले चने का सेवन हर रोज करता है तब उसके शरीर के अंदर घोड़े जैसी ताकत आ जाती है। दोस्तों आप इनको भिगोकर सेवन कर सकते हैं या ऐसे ही सेवन कर सकते हैं, ये बहुत अधिक चमत्कारी है। और जो अगली इसमें चीज है, पांचवी जो चीज है वो है दोस्तों अलसी। और दोस्तों अलसी बहुत सारे विटामिन और मिनरल का खजाना है। और ये कहा भी जाता है कि जो भी व्यक्ति वेजिटेरियन है उसको हर रोज अलसी का सेवन करना चाहिए अपने शरीर की जरूरतों को पूरा करने के लिए और बहुत तरह की बीमारियों से बचने के लिए। दोस्तों यदि आप अलसी का सेवन हर रोज करते हैं तब आपको डायबिटीज, cholesterol, मोटापा, हार्ट ब्लॉकेज, पेट के रोग जैसी बीमारियां कभी नहीं होती और आपके शरीर के अंदर सांड जैसी ताकत आती है। तो दोस्तों ये हो गई वो पांच चीजें जिनका आपने सेवन करना है। अब आपको ये तो पता लग गया कि ये पांच चीजें हैं और आप इनको अपने नजदीकी स्टोर से बाय कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मिले तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी होगा, आप वहां से भी बाय कर सकते हैं। अब जो मुख्य बात आती है वो आती है कि इनका सेवन आपने करना कैसे है। तो चलिए दोस्तों वो भी हम आपको बताते हैं। दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच खसखस और चार छुहारे और एक चम्मच अलसी और चार से पांच बादाम लेकर इनको एक गिलास पानी या एक कटोरी पानी में भिगोकर रख देना है एक जगह पर, और दूसरी जगह पर आप चने को भिगोकर रख दें। अब आपने इनका सेवन करना है सुबह सुबह कैसे सेवन करना है आइए आपको बताते हैं। दोस्तों आपने क्या करना है, इनको सुबह पानी से निकालना है और इनको एक गिलास दूध के साथ या तो आप इनका उबाल कर सेवन कर सकते हैं, जैसे तीन उबाल देकर दूध में उसके साथ सेवन कर सकते हैं। जैसे आप खसखस का दूध बनाते हैं, बादाम वाला दूध बनाते हैं, उसी तरीके से सेम वही तरीका इन चारों को खसखस, छुहारे, बादाम और अलसी को एक साथ दूध में उबालकर सेवन कर सकते हैं। एक तरीका तो ये हो गया, और दूसरा हो गया आप यदि ठंडा पेय पीना चाहते हैं तो आप इसकी दूध के साथ स्मूदी बना सकते हैं। आप इन सबको अच्छी तरह ब्लेंड करके दूध के साथ, एक गिलास दूध के साथ ब्लेंड करके उसका सेवन कर सकते हैं। और आपने इसमें मीठे के लिए किसी और चीज का सेवन नहीं करना है, क्योंकि ये छुहारे हैं, आपके लिए मीठा पर्याप्त है। लेकिन यदि आपको डायबिटीज है तब आप क्या करें, अब वो बात आती है, क्योंकि डायबिटीज वाले अधिक छुहारों का सेवन नहीं कर सकते। तो डायबिटीज वाले सिर्फ एक छुहारे का सेवन करें, यानी आपने जो चार छुहारे लेने थे वो सिंपल बंदों के लिए हैं जिनको डायबिटीज नहीं है। डायबिटीज वाले पर्सन सिर्फ एक छुहारा, एक चम्मच खसखस, चार बादाम और एक चम्मच अलसी रात को भिगोएं और सुबह उसको दूध के साथ उबालकर या फिर स्मूदी बनाकर दूध के साथ उसका सेवन करें। इससे डायबिटीज के मरीजों के अंदर कभी कमजोरी नहीं आएगी, उनका शरीर ताकतवर बन जाएगा। और दोस्तों यदि आपने इस ड्रिंक को एक दिन पी लिया तो अगले दिन मेरे बताने से नहीं, आप खुद पी जाओगे इसको बनाकर, क्योंकि इतनी टेस्टी है और साथ के साथ सेहत का खजाना भी। अब जो एक चीज बची वो बचे काले चने। अब उसका सेवन आपने करना कैसे है, चलिए वो भी आपको बताते हैं। दोस्तों आपने इस ड्रिंक को लेने के एक घंटे के बाद उन काले चनों का सेवन करना है। आपने एक मुट्ठी काले चने रात को एक गिलास पानी में भिगोने हैं या एक कटोरी पानी में भिगोने हैं और सुबह उनका सेवन करना है इस ड्रिंक को लेने के एक घंटे के बाद। और इसके बाद आपने नाश्ता नहीं करना है। दोस्तों ये आपका प्रॉपर नाश्ता हो गया। आपके शरीर की जितनी आपके शरीर को जरूरत है उतने आपके शरीर को मिल गया राशन, यानी अब आपको नाश्ते की जरूरत नहीं है। अब ये चीज आपने प्रोसेस करना कैसे दोस्तों, सबसे पहले आपने सुबह फ्रेश वगैरह होकर पानी पीना है तीन से चार गिलास। उसके बाद आपने तीन से चार गिलास पानी पीने के आधे घंटे के बाद आपने ये ड्रिंक पीनी है और उसके एक घंटे के बाद आपने ये काले चने चबाकर खाने हैं। और दोस्तों यदि आप लगातार ऐसा करेंगे तब आपके शरीर में एक महीने के बाद ही आपको बदलाव दिख जाएगा। दोस्तों आपका शरीर बिल्कुल ताकतवर और फौलादी बन जाएगा, आपके शरीर में वो जान आ जाएगी जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस nuskhe को अपने घर पर आज ही प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दें। आप हर तरह की बीमारी से बचे रहें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।